हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में study gktrick में। आज हम आपके सामने एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं जिसमें हम पृथ्वी से संबंधित आपको 100 महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर के बारे में बताएंगे। और दोस्तों इसी तरह से हम इसका सेकंड पार्ट भी लेके आएंगे जिसमें हम पृथ्वी से संबंधित 100 महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर का सेट आपके सामने लेके आएंगे, जो कि आपके आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि ताकि आपको हमारे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपको यहाँ से सीखने को मिलता रहे, क्योंकि हम दोस्तों यहाँ पे हर एग्जाम से रिलेटिव बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी कुछ नया सीखने को मिले। तो आइए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, 1950 ईस्वी के बाद किस आधार पर पृथ्वी का औसत घनत्व के परिकलन का सिलसिला शुरू हुआ? तो यह स्पुतनिक के अनुसार हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो यह कृत्रिम उपग्रह था जो कि 1950 में भेजा गया था, तो यह स्पुतनिक उपग्रह था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, प्रत्येक युग को किन उपविभागों में रखा गया? तो यह शक संबोध विभाग में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 3 है दोस्तों, पृथ्वी का सूर्य से अधिकतम दूरी पर होना क्या कहलाता है? तो यह अपसौर की घटना कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इस गणना के अनुसार धात्विक क्रोड़ का तापमान कितना है? तो बीस दो हजार डिग्री सेल्सियस, बीस हजार डिग्री सेल्सियस है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, फोकाल्ट ने 28 किलोग्राम भार की एक कैनाल बॉल को कहाँ 67 मीटर तार के माध्यम से लटकाया? तो यह पेरिस के पैंथियन की क्रिया में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक वर्ष में कितने माह होते हैं? तो एक वर्ष में 12 माह और एक चौथाई दिन होता है। और इसको कवर करने के लिए हर चौथे साल में दोस्तों एक दिन बढ़ जाता है, एक चौथाई करके 4 साल में एक दिन बढ़ जाएगा, तो चौथे साल में आपका अधिवर्ष होता है, इसलिए फरवरी 28 की जगह 29 दिन की होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है आपका, ज्वार के कितने समय बाद भाटा आता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, 6 घंटे 13 मिनट बाद ज्वार के बाद भाटा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समुद्र की तलहटी में उपस्थित शैलें स्थान परिवर्तित करती है, तो यह किसने बताया था? तो यह बताया था हैश तथा डीज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की 21 जून की स्थिति को क्या कहा जाता है? तो यह कर्क संक्रांति कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 360 डिग्री देशांतर पर कितने घंटे का अंतर आ जाता है? तो यह 24 डिग्री का अंतर आ जाता है। यह डिग्री है दोस्तों, ठीक है, 3500 नहीं, 360 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों आपका, सारी परतों को किस नाम से जाना जाता है? इस सारी परतों को, ठीक है, या सारी परतें यानी कि पृथ्वी से रिलेटिव परतें, तो यह भूपर पट्टी कहलाती है।
21 मार्च से 23 सितंबर तक उत्तरी ध्रुव पर दिन की अवधि कितनी होती है? तो 21 मार्च से 23 सितंबर तक उत्तरी ध्रुव पर दिन की अवधि छह महीने होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रत्येक कल्प को क्रमिक रूप से किस में विभक्त किया गया? तो यह युग में विभक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की सूर्य से माध्य दूरी कितनी है? तो पृथ्वी की सूर्य से माध्य दूरी चौदह दशमलव छियानवे करोड़ किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ज्वालामुखी के उद्वार की प्रक्रिया स्वरूप पृथ्वी के अंदर से क्या निकलता है? तो गर्म व तरल लावा पृथ्वी के अंदर से निकलता है जब ज्वालामुखी में विस्फोट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहला यूरोपियन कैलेंडर किस पर आधारित था? तो सबसे पहला यूरोपियन कैलेंडर चंद्रकलाओं पर आधारित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की संरचना विभिन्न परतों से किस रूप में हुई है? तो यह प्याज के छिलकों की तरह मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की 22 दिसंबर की स्थिति को क्या कहते हैं? तो सूर्य की 22 दिसंबर की स्थिति को मकर संक्रांति कहते हैं। राष्ट्रीय कैलेंडर देश में कब लागू हुआ? तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को राष्ट्रीय कैलेंडर देश में लागू हुआ था। यह है, पृथ्वी की बाहरी परत की मोटाई कितनी है? तो एक सोलह सौ किलोमीटर पृथ्वी की बाहरी परत की मोटाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे पुराना ज्ञात कैलेंडर कब का है? तो 80 ईसा पूर्व का सबसे पुराना ज्ञात कैलेंडर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का धरातलीय क्षेत्रफल कितना है? तो इक्यावन दशमलव एक करोड़ वर्ग किलोमीटर पृथ्वी का धरातलीय क्षेत्रफल है। क्वेश्चन नंबर 23, सीमा परत की औसत गहराई कितनी होती है? दोस्तों सीमा परत की औसत गहराई 1000 से 2000 किलोमीटर है। ठीक है दोस्तों, सिली, सिली, सिलिकॉन और एम ए यानी कि मैग्नीज की औसत गहराई। ठीक है दोस्तों, पृथ्वी के परिक्रमण गति को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो पृथ्वी की परिक्रमण गति को वार्षिक गति के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि एक वर्ष में पृथ्वी का पूरा चक्कर लग जाता है। नेक्स्ट, अठारह एक सौ अस्सी डिग्री है दोस्तों, ये 180 डिग्री देशांतर पर कितने घंटे का अंतर आ जाता है? तो यह 12 घंटे का अंतर आ जाता है और 360 डिग्री पर आपका 24 घंटे या एक दिन का अंतर आ जाता है। नेक्स्ट आप दोस्तों आपका भूपर्पटी का तत्व वजन के अनुसार मैग्नीशियम कितना है? तो यह है zero point zero two nine percent. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिनव मत के अनुसार पृथ्वी के आंतरिक भाग को कितने मंडलों में विभाजित किया गया? तो यह 3 भाग में विभाजित किया गया है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों सेनोजोइक, मैसोजोइक, प्रोटोजोइक, आर्कियोजोइक वर्ग किससे संबंधित है? ये तो यह कल्प से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लूम द्वारा प्लेट को पिघलाने के कारण उसके किसी किनारे को धक्का देकर वह ऊपर उठती है, इस प्रक्रिया स्वरूप प्लेट किस पर तैरने लगती है? तो यह एस्थेनोस्फीयर पर तैरने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कंकार्ड विषम विन्यास किसे विभाजित करता है? तो यह ऊपरी तथा आंतरिक क्रस्ट को विभाजित करता है। क्वेश्चन नंबर 31, यहूदी कैलेंडर का प्रारंभ कब से हुआ है? तो तीन हजार सात सौ इकसठ ईसा पूर्व से यहूदी कैलेंडर का प्रारंभ हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की परतों का विकास कब हुआ? तो पृथ्वी की उत्पत्ति के समय पृथ्वी की परतों का विकास हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेगोरियन कैलेंडर को सोवियत रूस ने कब स्वीकार किया? तो 1918 ईस्वी में ग्रेगोरियन कैलेंडर को सोवियत रूस ने स्वीकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रारंभ में पृथ्वी किस रूप में थी? तो प्रारंभ में पृथ्वी गैसीय तथा तरल रूप में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यवर्ती परत का घनत्व कितना है? तो ग्यारह दशमलव छह मध्यवर्ती परत का घनत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जल के नीचे गिरने पीछे हटने को क्या कहते हैं? तो यह भाटा कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, और उठने को ज्वार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हल्के सिलिकेट पदार्थों की बनी प्रथम परत के नीचे स्वेस ने कितने परतों की स्थिति मानी है? तो यह तीन परत मानी गई है, सियाल, सीमा और निफे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चंद्र ग्रहण किस दिन होता है? तो चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन ही होता है, पर प्रत्येक पूर्णिमा को नहीं होता। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शंकरगढ़ से किसका निर्धारण होता है? तो भारतीय मानक समय का निर्धारण शंकरगढ़ या नैनी नामक स्थान से होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो दो अक्षांशों के बीच की दूरी 111 किलोमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 41, भूपर्पटी का तत्व वजन के अनुसार एल्यूमिनियम की कितनी मात्रा होती है? तो यह होती है 0.08%। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पानी के घनत्व के सापेक्ष पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो दोस्तों पानी के घनत्व के सापेक्ष पृथ्वी का जो औसत घनत्व है वह 5.52 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी का सूर्य से अधिकतम दूरी पर होना क्या कहलाता है? तो यह अपसौर कहलाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, दिन में सूर्य की ऊंचाई में अंतर किस गति के प्रभाव स्वरूप होता है? तो यह होता है परिक्रमण गति के स्वरूप। क्वेश्चन नंबर 45 है दोस्तों, किस वैज्ञानिक के अनुसार भूपटल का ऊपरी भाग अवसाद निर्मित परतदार शैलों का बना होता है? तो यह स्वेस का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कितने वर्षों का एक चक्र होता है? तो 30 वर्षों का एक चक्र होता है। क्वेश्चन नंबर 47, सत्रहवीं शताब्दी में किसने पृथ्वी को ध्रुवों पर चपटी नारंगी आकार के लगभग बताया था? तो यह सर आइजक न्यूटन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकरगण से किसका निर्धारण होता है? तो दोस्तों यह क्वेश्चन दोबारा वो हो गया, रिपीट हो गया है, तो भारतीय मानक समय या आईएसटी का निर्धारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लावा पृथ्वी पर किस रूप में स्थित है? तो लावा पृथ्वी पर मैग्मा के रूप में स्थित है। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 90 डिग्री देशांतर पर किस कितने घंटे का अंतर आ जाता है? तो 6 घंटे का। ये 90 डिग्री है, 900 नहीं। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक हमने 50 क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। अब हम नेक्स्ट 50 क्वेश्चन कवर करेंगे। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो दोस्तों लाइक कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है आपका, 300 किलोमीटर से नीचे जाने पर प्रति किलोमीटर कितना तापमान बढ़ता है? तो 10 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की किस गति के कारण दैनिक ज्वार भाटों के समय का अंतर होता है? तो दैनिक गति के कारण दैनिक ज्वार भाटों के समय में अंतर होता है। क्वेश्चन नंबर 53 है, पृथ्वी का जलीय भाग कितना है? तो पृथ्वी के इकहत्तर परसेंट भाग में जल है। ठीक है, तो इकहत्तर परसेंट भाग जलीय भाग बा। मध्यवर्ती परत की मोटाई कितनी है? तो मध्यवर्ती परत की मोटाई है आपकी 1280 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीपे परत का व्यास कितना है? तो नीपे परत का व्यास है 6880 kilometre. Very important question. Next question, इस ऊपर उठती बेलनाकार तरंग प्लूम को किसका कारण माना जाता है? प्लेट का संचलन का कारण माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, पृथ्वी के छत्तीस सौ तीन सौ साठ डिग्री है, सॉरी ये तीन सौ साठ डिग्री को कितने जोन में विभाजित किया जाता है? तो यह 24 जोन में विभाजित किया जाता है, यानी कि 24 घंटों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांजिशन विषम विन्यास किसे विभाजित करता है? तो यह बाह्य और आंतरिक कोर को विभाजित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की भूपर्पटी या प्लेट के नीचे मेटल में कहीं-कहीं किसकी अधिकता होती है? तो इसमें अधिकता होती है रेडियोधर्मी तत्वों की अधिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन का समकक्ष दिनांक कौन सा था? तो यह एक गति चैत्र अठारह सौ उनासी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सीमा परत की रचना किससे मानी है? तो यह बेसाल्ट, आग्नेय सेल और सिलिका एवं मैग्नीशियम से मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी द्वारा सूर्य की पूर्ण परिक्रमा किया जाना किस गति का स्वरूप है? तो यह परिक्रमण गति का स्वरूप है। क्वेश्चन नंबर 63, नक्षत्र दिवस कितनी अवधि का होता है? तो नक्षत्र दिवस तेईस घंटे छप्पन मिनट का होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, जीरो डिग्री देशांतर रेखा किस स्थान से गुजरती है? तो जीरो डिग्री देशांतर रेखा या जीएमटी भी कहते हैं जिसे, यह ग्रीनविच इंग्लैंड से गुजरती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, पृथ्वी की विषुवतीय परिधि कितनी है? तो यह चालीस हजार पिचहत्तर किलोमीटर है। क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की अपभू स्थिति कब होती है? तो 3 जुलाई को पृथ्वी की अपभू स्थिति होती है। क्वेश्चन नंबर 67, अमेरिका में कितने समय जोन की व्यवस्था की गई है? तो 7 जोन में बांटा गया है अमेरिका में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी एक मानक समय वाले क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो किसी एक मानक समय वाले जोन को समय जोन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैरियाना ट्रेंच में समुद्र तल से सागर की सर्वाधिक गहराई कितनी है? तो 11,044 मीटर मैरियाना ट्रेंच की समुद्र तल से गहराई है।
जो कि सबसे ज़्यादा गहराई पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उपस्थित शैलों के स्थान परिवर्तन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न संवहन धाराएं किसका निर्माण करती है? तो यह समुद्री संरचनाएं का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रवेदार शैल में किन खनिजों की बहुतायत होती है? तो यह होती है फेल्सपार एवं अभ्रक की बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अलग अलग देशों अथवा स्थानों के समय को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो यह यूटीसी के रूप में विभक्त किया जाता है, यानी कि प्लस माइनस कितने आपका टाइम कितने आगे है उसके अकॉर्डिंग आपको बांटा जाता है प्लस माइनस में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73, तेईस सितंबर वाली स्थिति को क्या कहा जाता है? तो यह कहा जाता है शरद विषुव। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में कितने समय जोन की व्यवस्था की गई है? तो यह तीन समय जोन की व्यवस्था की गई है। क्वेश्चन नंबर 75, नीफे परत की रचना किससे हुई है? तो निकल एवं फेरियम से नीफे परत की रचना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समय पृथ्वी के सभी स्थानों पर दिन और रात की अवधि बारह घंटे होती है? तो 21 मार्च और 23 सितंबर को पृथ्वी के सभी स्थानों पर दिन और रात की अवधि बारह घंटे होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिफोर द कॉमन ईरा से क्या तात्पर्य है? यह सामान्य युग से पहले के युग को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 78, पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के केंद्र से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहलाती है? तो यह अक्ष कहलाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है आपका सियाल परत में प्रमुख चट्टान कौन सी पाई जाती है? तो सियाल परत में ग्रेफाइट चट्टान पाई जाती है। Next question, question number 80, Greenwich London से पूरब की तरफ जाने पर प्रति देशांतर कितना समय बढ़ता है? तो यह चार मिनट का प्रति देशांतर समय बढ़ता है। नंबर 81 है दोस्तों, सिलिकेट मैग्नीशियम का घनत्व कितना होता है? तो तीन दशमलव दस से पाँच तक का सिलिकेट से मैग्नीशियम का घनत्व होता है। क्वेश्चन नंबर 82, मध्यवर्ती परत का व्यास कितना होता है? तो मध्यवर्ती परत का व्यास 7040 किलोमीटर होता है। क्वेश्चन नंबर 83, एक कैलेंडर वर्ष की गणना किस आधार पर नियमित की जाती है? तो एक कैलेंडर वर्ष की गणना लीप वर्ष के आधार पर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 वर्ष के चक्र के आधार पर यहूदी कैलेंडर में प्रत्येक तीन वर्ष में क्या जोड़ा जाता है? तो इसमें एक माह का समय जोड़ा जाता है। क्वेश्चन नंबर 85, महीनों को ऋतु के अनुसार व्यवस्थित करने का तर्क किसने दिया? तो जूलियस सीजर ने महीनों को ऋतु के अनुसार व्यवस्थित करने का तर्क दिया था। क्वेश्चन नंबर 86 है दोस्तों, अंतरंग विस्तार उनतीस सौ किलोमीटर से पृथ्वी के केंद्र यानी 6371 तक यह कितने उपभागों में विभक्त है? तो यह दो उपभागों में विभक्त है। क्वेश्चन नंबर 87, सूर्य ग्रहण किस दिन होता है? जो सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन होता है।
क्वेश्चन नंबर 88, शक संवत ग्रेगोरियन कैलेंडर से कितने वर्ष पहले का है? तो 78 वर्ष पहले का है शक संवत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपर्पटी का तत्व वजन के अनुसार कैल्शियम कितना होता है? तो minus zero point zero three percent, sorry zero point zero three percent. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 21 मार्च वाली स्थिति को क्या कहा जाता है? तो वसंत विषुवत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की उद्भव स्थिति कब होती है? तो 3 जनवरी को पृथ्वी की उद्भव स्थिति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की मोह परत का विषम विन्यास किसे विभाजित किया जाता है? तो यह क्रस्ट और मेंटल को विभाजित करता है। क्वेश्चन नंबर 93, प्रत्येक 4 साल बाद फरवरी में 29 दिन होने के कारण यह वर्ष क्या कहलाता है? तो इस वर्ष को कहा जाता है लीप वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंपीय लहरों का अध्ययन किस यंत्र द्वारा किया जाता है? तो यह सीस्मोग्राफ के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्र पंचांग का प्रारंभ कब हुआ था? तो 622 ईस्वी में चंद्र पंचांग का प्रारंभ हुआ था। किस तिथि को उपसौर की स्थिति होती है? तो 3 जनवरी को उपसौर की स्थिति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्रेगोरियन कैलेंडर को ग्रीस में कब स्वीकार किया गया? तो 1923 ईस्वी में ग्रेगोरियन कैलेंडर को स्वीकार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की आकृति किस प्रकार की होती है? तो पृथ्वी की आकृति जियोड प्रकार की होती है। क्वेश्चन नंबर 99, धात्विक कोण संपूर्ण पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो यह है दोस्तों 5.5। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों इस इसका, तो भूपर्पटी का तत्व वजन के अनुसार लौह का कितना परसेंट है? तो 0.05% लौह का तत्व परसेंट है। तो दोस्तों यह आपका पहला पार्ट खत्म हो गया पृथ्वी से रिलेटेड क्वेश्चन का, जिसमें हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर कवर किए। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, आगे की वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। दोस्तों जितना ज़्यादा आपका लाइक रहेगा दोस्तों उससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है दोस्तों, और आगे नई सिखाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है। तो दोस्तों साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।